नमस्कार साथियों, Elevator Tech Guru Classes में आप सभी का स्वावयत करता हूँ साथियों, आज अपन Class Practical वाली स्टार्ट करने जा रहे हैं और जो Class है, वो होगी Contactry के बारे में Microprocessor Control Panel की अपनी Present Time पे Classes चल रही है और उसी के जो Part है, Panels के Parts के बारे में अपन जान रहे हैं तो पहली जो Class हुई थी, Starting जो Part था, First जो Part था, वो था अपना MCB और Second जो Part है, वो है अपना Contactor तो इस Second Part के बारे में आज अपन जानेंगे, Panels में बहुत सारे Part होते हैं वेसे तो अपन एक-एक पैनल, जो Part है, एक-एक पार्ट है, उनके बारे में Step by Step जानेंगे पर पहला जो Part अपने पढ़ा था, वो MCB पढ़ा था, और Second Part जो पढ़ा है, अपने वो Contactor पढ़ा है तो Contactor के से वर्क करता है, Contactor क्या है, वो अपनने इसकी जो Theory है वो Theory वाली क्लास में, पिछली क्लास में अपने सीखा, आज अपन इसका practical करने जा रहे हैं, हूँ भी हूँ अपन देखेंगे कि ये Contactor क्या है, कैसे ये वर्क करता है, और इस Contactor के अंदर अपने को क्या-क्या देखने को मिलेगा, इस Contactor के अंदर भी कौन-कौन से Part होते हैं वो आपको बहुत ही आसानी से और सनल भासा में आपको सिखाने जा रहा हूँ, तो साथियों आप सभी का फिर से मैं एक बार Welcome करता हूँ मेरे Elevated Tech Group Classes में, तो चलिए ये है अपना Table पे रखा Contactor, और इस Contactor में आज अपन जानेंगे कि कहां पे इसका जो Input है, कहां पे Output है और कौन सा जो है, अपना Switching के रूप में जो Use करेंगे, कंट्रोलिंग के लिए जो Use करेंगे, वो कौन से टर्मिनल है, और कोईल के कौन से टर्मिनल है, और इसके अंदर जो कोईल होती है, वो किस प्रकार की दिखाए देती है, तो वो सारी चीज़े अपन इस Contactor में जानें से, तो यह Automatic किसी भी Load को Automatic बनाने का काम यह करता है, तो एक Electric Automatic Switch के नाम से इस Contactor को बन जानते हैं, कोईसा भी Heavy Load हो, तो अपन Contactor के माधियन से उसको Automatic बना सकते हैं, तो चलिए, यह रहा अपना Contactor और इस Contactor का सबसे पहले, यह जो Cover है, इसको मैं हटाता हूँ, और एक एक चीज मैं आपको दिखाऊंगा, स्नाइडर इसकी कमपनी है, स्नाइडर इसकी कमपनी है,